सी यो हटाओ अंचल बचाओ जबेन माप्या होस में आओ सी यो हटाओ अंचल बचाओ जबेन परतिनिद्यों का समझ खलारी परखन के प्रागन में सी यो हटाओ अंचल बचाओ फे नाराग साथ हम लोग यहां धाना पर बिठे हैं अठारा तरिक सो आज तीसरा दिन हो चुका है और सी यो ऐसा व्यक्ति है जो कि एक भी काम करने के सच्छम नहीं है खाली टाल मटल करते हैं उसके लावे कुछ सीयोक पास नहीं रहा गया इतना तक कि बैठने तक के भी ने बोलता आम आदमी तरस्त होके घुमते घुमते ठक जाते हैं लाश्ट में छोड़ देते हैं और यहीं नहीं है सीयोक जो कमिया है जो कुछना काल में जो अना जाया था वो भी अंचल में सड़ गया है इसी चलते हैं यहां के लोगों को कहना हम है कि सीयोक जतना जल से जल हटाया जाए उसी में भलाई है अन्या था यह अंचल नर्क बन जाएगा और हमरा आर्थ तक 2012 से लेकर अभी तक जो अंचल से नापी के लिए रशीद कटा हैं अभी तक मेरा नापी नहीं हुआ हम सरकार से बिंती करते हैं कि मेरा काम जल से जल हो पूरा पबलिक करना है कि हमारा जाती आवासी आए यहां तक कि मोटेशन नहीं तो परिवारिक सुची किसी परकार के काम नहीं हो रहा है किसी परकार से अगर देखा जा रहा है जनता का काम आता है उनको बताया जा रहा है कि कोई-कोई सुचना देते हैं कि जमीन मेरा इतना है और कम हो गया मेरा जमीन ओनलाइन बे तो हम लोग इसी को लेकर यहां का रवया देखते हुए अंचल अधिकारी को हम लोग इस धर्ना क कमाधियम से किसी यो हटाओ अंचल बचाओ कमाधियम से उनको हम लोग यहां से हम लोग जाने के लिए और विदाई कर रहे हैं और धर्ना दे रहे हैं कि जब तक वो नहीं अटते हैं हम लोग धर्ना नहीं खतम करें